कि दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं महादेव इसके में कैसा स्कैम है जिसमें सटूरियों के द्वारा करोड़ों रुपय के सट्टा लगाया जाता था और इसका मालिक पहले भिलाई में रथा था जो भी दूबई जा चूगा है दूबई में रथा है उसमें सुभम सोनी के द्वारा एक वीडियो वारल किया गया जिसमें भूपेद बगल जी के ओपर कम भी आरोप लगाया गया है लेकिन जनकारों का कहना है कि यह जो आरोप लगाया गया है यह सिर्फ चुनाओ को देखते हुए भूपेद बगल जी को बनाम करने के लिए जन्दा दिन या 20 दिन पहले ही वीडियो का वार्यल होना संदेर की स्थिति में आता है पहली बात तो यह कि उनका पहला रोपिया यह उन्होंने 508 करूड रुपर भूपेज बगल जी को दियें लेकिन यह नहीं बताया है पॉरे डॉकमेंट अपने धिखा रहा है लेकिन समझ में यह नहीं आता कि उन्होंने इतने गंभी आरोप लगाया उसके कोई साक्ष उनके दोरा अभी तर प्रस्तुत नहीं किये गया है तो जानकारों का कहना है कि यह टोटली ही भाश्पा के द्वारा भुपेश बगल जी को बनाम करने के लिए यह सर्जन तरह रचा गया है ऐसा जानकारों का कहना है और दूसरी बात यह है कि ED की रडार पे यह है और ED जो है वो किंद सरकार के अधिन है तो एक आसनका यह भी है कि ED की धंकी से या ED के दवाऊं में सुभंसोनी ने यह वीडियो बनाया है और यह वीडियो को वरल किया है तो यह पूरा संधे की स्थिति में है सच्चाई क्या है यह तो जाज के बाद ही पता चलेगी कि फिलाल में आप लोगों को यह बता देना चाहता हूं कि इस सोसल साइट से आप लोग बच के रहेगा यह एप बहुत लोगों की जिंदगी बरबाद कर चुका है महादे वेब और यह जो इंसान भारत वापस आना चाहता है लोगों सब की लिए से भारत आने मत दीजे रहा हूं और मैं महादे बुक का ओनार हूं यह रहे उसके डॉकुमेंट्स और यह मेरे आदा डॉकुमेंट्स हैं यह मेरा पास अधार काड़ है यह मेरा पैन काड़ है और यह मेरा पासपोर्ट है और महादे बुक का ओनार मैं ही हूं यह आपको डॉकुमेंट्स दिखा दिया है मैंने और 2021 में इसको मैंने चालू किया था यह उसका पूरा डॉकुमेंट्स है मेरा गेंबलिंग का काम बहुत अच्छे से चलने लगा था फिर बिलाई में और यह तो बहुत छोटे से काम चालू हुआ था उसके बाद धिर धिर काम बढ़ता गया अब काम बढ़ता गया उसके बाद हमारा लाइट्स्टाइल भी चेंज होता गया क्योंकि पैसा बहुत आ रहे थे तो सब नोटिस करने लगे, मतलब जो आसपास के लोग हैं, वो लोग नोटिस करने लगे, धीरे धीरे बात उपर तक गया तो फिर कंप्लेन वगएरा भी होने लगा, तो फिर ऐसा हुआ कि अब प्रोटेक्शन का जो बहुत जरूरत था हमको क्योंकि लड़के भी अंदर हो रहे थे कुछ-कुछ, तो उसके बाद मुझे पता चला वर्मा जी के बारे में, फिर मैंने उनसे मीटिंग की, फिर मुझे समझ लो हफ्ता वसूली वाला काम चालू हो गया, अब वर्मा जी से मैंने मीटिंग किया, तो फिर उनसे बात हुआ, यह हुआ कि अब उनको मुझे हर महेना दस लाख रुपए देना है, तो वो भी ओक्य हो गया, अब हर महेना मैंने उनको दस लाख रुपए देना चालू कर दिया, तो काम अब बढ़ी है, चलने लगा मेरा, अब ऐसा भी कमा रहे थे हम सब कुछ उक्के था, उसके कुछ द रहे बाहर, बाहर निकली नहीं रहे और लोग तो वो बोले कि चलो करते हैं कुछ, फिर उसके बाद भी लड़के नहीं चुटे, फिर मैंने वापीस कॉल किया उनको, तो वो बोले कि भीया लगता है यहां से एक काम नहीं होगा, मैं चलो आपको किसे मिलवाता हूं, ऐसा क मिलवाना है, तो वो बोले कि चलो करते हैं कुछ, फिर उसके बाद भी लड़के नहीं चुटे, फिर मैंने वापीस कॉल किया उनको, तो वो बोले कि भीया लगता है यहां से एक काम नहीं होगा, मैं चलो आपको किसे मिलवाता हूं, ऐसा करके बोले हो, बोला ठीक है सर मिल जवाता हूं, हम गया साथ में, वहाँ पर सीम सर और बिट्टू भीया से हमारा मीटिंग हुआ, यह चीज का मैंने पुरा अपना लिख के दे दिया है, उसमें रिटन स्टेटमेंट में कि क्या हुआ, वहाँ कैसे हुआ, किस बात का डील हुआ, हर चीज का स्टेटमेंट मै हुआ मेरा कई लोगों से, तो दो लोग के साथ मेरा यहां बिजनस भी सेट हो गया, और अच्छा का सा काम भी बढ़ने लगा, सब कुछ हो के चलने लगा, जैसा सीम साब बोले थे, सब बढ़िया हो गया, उसके बाद मुझे यहां दो लोग मिले, जो मेरे भिलाई कही थे सौरबर रवी, तो लोग से मैं मिला, उनका यहां कंस्रक्शन का काम था, तो मैंने सोचा, मैं भी काम चालू कर लेता हूँ, यहां अच्छा काम है यह चीज, तो मैंने अपना परसनल अड़वाईजर रख लिया, यह काम पे, कंस्रक्शन के काम पे, अब इसके बाद हुआ यह एक ही, फेमस यह लोग होने लगे, मादे बुक के नाम से, मैंने बुक खड़ा किया, मैंने बुक चालू किया, फेमस यह लोग हो रहे हैं, मैंने जीरो से चालू करके पूरा आसमान तक पहुचाया है इस बुक को, और फेमस यह लोग हो रहे हैं, बताओ, ऐसा थोड़ आपको हमारे CM साफ का एक आदत है, भगेल जी का, कि वो कुछ दिन में पल्टी मार देते हैं, और ऐसा मिर साथ हुआ है, जब उन्होंने मुझे दुबाई भेजा, कि वहाँ जाके अपना काम सेटल करो, लोगों से मिलो, तो मैं गया मिला भी और मेरा काम भी बहुत अच्छा सेट हो गया, उसके बाद हुआ ये कि कुछ दिन तक तो अच्छा चला, उसके बाद फिर प्रॉब्लम आने लगा मेरे काम पे, हमारे लोग अंदर होने लगे, और छूटी नहीं रहे हो लोग, मैं फोन पे फोन लगाया जाता हूं, परिशान हो रहा हूं, तो वापिस मैंन वर्मा जी को फोन लगाया, तो वो बोले कि चलो ठीक या भिलाई आजाओ, आपका मीटिंग कराते वापिस से, अब मैं डर से पहुंच गया है भिलाई, कि लोग बाहर आ जाएंगे करके, तो वर्मा जी से मैं मिलने गया, वर्मा जी और गिरिश्तिवारी मुझे मिले, रह आके मेरा मीटिंग कराया, अब मैं उनको अपना प्रॉब्लम पूरा शेयर किया, तो फोन घुमाए, उसके बाद वो बात किये, लौड स्पिकर में था फोन, तो सीधा-सीधा आवास तो समझ आई रहा था हमारे भगेल जी कही आवास था, तो पूरा प्रॉब्लम बताने क कि बाद उन्होंने वहां से ये बोला, कि कैसे रह सोनी, तेरको मैं वहां भेजा था, दुबई काम सेट करने के लिए तू, तो मालिक बन के बैठ गया है, शेक बन गया क्या वहां का, अब मैं कुछ बोली नहीं पाया, एकदम मुह अदास्ता हो गया, तो मैंने यही बोला क कि सर हम तो छोटे आदमी है, आप बताओ क्या करना है, जैसा बोलोगे हम वशा करेंगे, तो बस वो यही बोले कि ठीक है, आप प्रसान जी से बात कर लो, वो आपको बता देंगे क्या कैसे करना है, नहीं बोला ठीक है सर, उसके बाद हम चल गए वहां से, उसके बाद प्र सोर्च से दिया है हर कुछ लिखा हुआ है अब इतना पैसा देने के बाद भी मेरा काम बढ़ नहीं रहा है अंदर हो रहे हैं लोग तो क्या मतलब पुरा फस गयो मैं पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर यार तो प्रसांत अगरवाल जी के जब मेरा मीटिंग हुआ उसके बास से मैंने अब तक 508 करोड रुपए दे चुका है हमारे भगेल साब बिट्टू भीया और उनके जो लोग हैं उनको मैंने 508 करोड रुपए दिया है उसके बाद भी मेरा काम नहीं हो रहा है मेरे काम में डिश्टर्बंस हो रहा है इतना ज्यादा मैं इतना परेशान हो गया अब क्या करूँ समझ नहीं आता है जब अरजस्ति का मेरे उपर एडी का करवाई चालू हो गया है अब ऐसा-इसा कुछ होगा मेरे साथ इतना पैसा देने के बाद भी तुम्हें क्या करूँ बताओ अब बस मेरा यही लास्ट रिक्वेस्ट हमारे इंडियन गवर्मेंट से कि वो बस इतना हेल्प कर दे मेरी कि मैं अब फस चुक हूँ इस पॉलिटिकल सिस्टम में मैं इससे बहार निकलना चाहता हूं और आपको जैसा एविडेंस यह जैसा प्रूफ चाहिए मैंने जैसे जैसे पैसा उनको दिया है हर चीज का मेरे पास एविडेंस प्रूफ हर चीज एक एक चीज पड़ा हुआ है तो मैं यही चाहता हूं कि बस मेरा हेल्प कर दीजिए वहां से मैं भी इंडिया जाना चाहता हूं वापीस मुझे डर लगता है यहां से इंडिया जाने में मैं जाना चाता हूं वापिस वही रहना चाता हूं लेकिन मेरा हेल्प कीजिए यही रिक्वेस्ट मेरा इंडियन गवर्मेंट से यार